भारत के पूर्व प्रधानमंत्री श्रीमती indira gandhi हत्या के बाद दिल्ली में नफरत की आग भड़क उठी और congress के कुछ सांसदों की अगुवाई में दिल्ली में जमकर कत्लेआम हुआ, जो मानवता के नाम पर एक काले धब्बे की तरह याद किया जाता है। इस सिलसिले में वरिष्ठ पत्रकार श्री एम आर नारायण स्वामी ने उस सारे मंजर को अपनी आँखों से देखा और कलमबद्ध किया। भारत के प्रधानमंत्री indira gandhi की हत्या के बाद भारत के तत्काल नियुक्त हुए प्रधानमंत्री श्री राजीव गांधी ने इस मामले में बचकाना बयान देते हुए यह तक कह डाला कि जब कोई बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती हिलती है। राजीव गांधी की ऐसी सोच की वजह से ही congress के उन लोगों को बल मिला जिनके दिमाग में सिख विरोधी भावनाएँ अंगड़ाइयां ले रही थी। असहाय सिखों को बुरी तरह से मारा काटा गया और बेगुनाहों के गले में टायर डालकर जलाकर कष्टदायक मौत दी गई। यहाँ तक के औरतों और मासूम बच्चों तक को भी नहीं छोड़ गया। जो भी सामने आया उसकी हत्या कर दी जाती। इस सारे मामले में वरिष्ठ पत्रकार श्री एम आर नारायण स्वामी ने जो दिल दहलाने वाले बयान किए वह आपको आवाज के रूपांतरण के द्वारा हम बता रहे हैं, ताकि congress सरकार के कार्यकाल में कांग्रेसी सांसदों की शह पर किए गए सिखों के कत्लेआम के बारे में आज की पीढ़ी को भी पता लगाना चाहिए। आइए देखते हैं इस सिलसिले में तथ्यों पर आधारित यह रिपोर्ट।
वह मेरे जीवन का सबसे वीभत्स दृश्य था। दिल्ली पुलिस के सब्जी मंडी स्थित मुर्दाघर में मैंने जो मंजर देखा वह ऐसा था कि मेरे साथी पत्रकार दीपांकर डे सरकार उल्टियाँ करने लगे थे। वह एक नवंबर उन्नीस सौ चौरासी का दिन था और indira gandhi को उनके सिख सुरक्षा गार्डों द्वारा गोली मारे जाने के चौबीस घंटे हुए थे। भयानक हिंसा में निर्दोष सिखों को निशाना बनाया जा रहा था। यह मध्यकालीन न्याय की क्रूर नुमाइश थी। उस दिन मैं, सरकार और राजीव पांडे हत्याकांड की रिपोर्ट करने दो स्कूटरों से निकले थे कि हमने देखा कि दिल्ली कैंटोनमेंट रेलवे स्टेशन में ट्रैक से कुछ दूर एक नौजवान सिख का अधजला शव पड़ा है। वहाँ खड़े लोगों ने बताया कि शायद वह वह नौजवान ट्रेन से आकर स्टेशन पर उतरा था और बाद में उसको घेर कर बेरहमी से मार दिया गया। जब हम उनकी बातों के नोट्स ले रहे थे कि वहाँ मौजूद एक सैन्य अधिकारी ने बताया कि हम लोग शहर में घूम घूम कर क्यों अपना वक्त जाया कर रहे हैं, बल्कि हमें तो दिल्ली पुलिस के शवगृह में जाकर हत्याकांड के स्तर को समझना चाहिए।
फिर दोपहर को हम मुर्दाघर आ गए। छह साल के अपने पत्रकारिता करियर में मैं पहली दफा किसी मुर्दाघर आया था। उसके in charge doctor L T Ramani और उनका छोटा सा स्टाफ घबराए हुए थे। लाशों की लाइन दिखाते हुए उन्होंने मुझसे कहा, इतनी लाशें हैं कि सभी का पोस्टमार्टम करना असंभव है। जब हम रमानी से बात कर ही रहे थे कि हमने देखा कि एक अधेड़ उम्र का आदमी शवों को ठेले में लाकर ऐसे पटक रहा है मानो वे खून से रंगे लाल बोरे हों। मैं शवों की गिनती करने लगा ही था कि एक पुलिस वाले ने मुझसे कहा, तुम इनकी गिनती तो कर लोगे लेकिन क्या तुम अंदर के कमरे में जो लाशें पड़ी है उनकी भी गिनती करोगे? मैंने पूछा कि कौन सा कमरा और वहां कितनी लाशें हैं तो उसने कहा, तुम खुद ही क्यों नहीं जाकर देख लेते। पांडे सरकार और मैं एक बड़े कमरे की ओर बढ़ गए और जैसे ही दरवाजे के पास पहुंचे एक भयानक बदबू में नहा गए। कमरे में सिख आदमियों, औरतों और बच्चों के शव बिखरे पड़े थे। मुझे बाद में पता चला कि ये लोग रेल यात्री थे जिन्हें नहीं पता था कि उनके साथ क्या होने वाला है। दिल्ली की सीमा पर उन्हें ट्रेन रोककर जबरदस्ती निकाला गया और बेरहमी से कत्ल कर दिया गया। वहां पिरामिड के जैसा शवों का अंबार लगा था, हर तरफ खून ही खून था। तभी सरकार उल्टियां करने लगा। कुछ देर रुकने की कोशिश करने के बाद पांडे और मैं भी घबराकर वापस लौट आए।